हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सब कारूची भी हो चैनल पर आज मैं आप लोग को देशी स्नैक्स याने की भूंजा इसको चबेना भी कहार करते हैं इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर पहले चूड़ा लिया है याने की पोहा और मकई लिया है और boiled rice ऐसे आप कोई सी भी rice ले सकते हैं और चना लिया है और एक लोहे की कड़ाई में मैंने नमक को गरम करने के लिए तेज आज पर रख दिया है यह वही नमक है जिसको मैं केक बनाने में यूज करती हूँ नमक हमारा गरम हो गया है इसमें मैंने चावल को डाल दिया है और इसको तब तक हम तेज आज पर भुनेंगे इसको हम भुनते समय बिल्कुल नहीं रूखेंगे इसको लगातार भुनते जाएंगे जब तक इसमें पटपट की आवाज आएगी तब तक भुनते रहेंगे दिखिए हमारा चावल लगभग भुन चुका है भुनने के बाद ये कुछ ऐसा लगेगा और इसको हम एक चलनी से चान देंगे हम प्लास्टी की चलनी यूज नहीं करेंगे हम इस्टील ने तो लोहे की चलनी यूज करेंगे प्लास्टी की चलनी जल जाएगी ये कितने अच्छे से खिले खिले चावल लग रहे हैं अब उसी नमक को मैंने फिर से कडाही में डाल दिया है और इसमें मैंने चना को डाला और इसको भूनने स्टार्ट कर दिया इसको भी बीना रूके हम लगातार तब तक भूनेंगे जब तक कि इसमें पटपट की आवाज आएगी ये बहुत ही हेल्दी होता है और इसको बनाने में भी जड़ा टाइम नहीं लगता है देखिए चना हमारा भून चुका इसको भी हम अच्छे से चलनी से चाल देंगे और भूनने के बाद ये ऐसा लग रहा है फिर मैंने उस नमक को डाला फिर मैंने इसमें मकई को डाला और फिर उसको भी सेम प्रोसेस में जब तक उसमें आवाज आएगी तब तक इसको भूनते जाएंगे मकई को सेफली भूनियेगा थोड़ा ये उड़ता है थोड़ा आँखों को बचाके इसको भी लकतार हम भून दिये और इसको भी हम चाल देंगे मैं अपने गावा में जाती थी तो मेरी दादी मुझे ये ही स्नेक्स देती थी साम को और ये कुछ ऐसा लग रहा है भूनने के बाद और फिर से मैंने गरम किया नमक को फिर मैंने चूड़ा डाला और उसको भी लगतार हम ऐसी भूनते जाएंगे तेजाच पर और इतने अच्छे हेल्दी स्नेक्स के लिए फ्रेंड्स एक लाइक तो बनता है और उसको भी हम चाल देंगे और ये भूनने के बाद कुछ इस तरह का लगेगा फिर उसी प्रोसेस को फिर से करेंगे हम नमक में फिर मैंने थुड़ी सी मुझफली डाल दी और इसको भी हम चाल देंगे नमक को निकाल देंगे और ये कुछ ऐसा लगेगा इस तरह से हमने सारे आनाज को भून लिया है देखिए और मैं एक बरतन में पहले मैंने मकई को डाला फिर मैंने चूड़ा डाला इसमें भूना हुआ चावल डाला चना डाला मुंफली को भी डाल दिया और एक छोटा-छोटा कटा हुआ प्याज भी डाल दिया और मैंने दो हरी मिर्च काट कर डाल दी इसे मैं देशी तरीके से बना रही हूँ इसलिए मैं इसमें सर्सो का तेल डालूंगी अगर आपको सर्सो का तेल पसंद आए तो आप नीम्बू का भी यूज कर सकते हैं अगर आपको खटा पसंद है तो और इस स्वात के नुसर मैं यहाँ पर नमक भी डाल के अच्छे से मिला लूंगी इसे आप ऐसे भी खा सकते हैं लेकिन मैं इसे और टेस्टी बनाने के लिए इसमें थोड़ा सा बेसन का सेह डाल दूंगी देखिए देखने में कितना अच्छा लग रहा है और खाने में भी उतनी ही टेस्टी है और हेल्दी है आप इसे अपने बच्चों को खिलाईए और खुद भी खाईए और कमेंट करके जरूर बताएगा कि आपको कैसा लगा था और हाँ नमक को फेकी अगमत आप उसका रियूज कर सकते हैं आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक, शियर, कमेंट जरूर करें प्लीज